अभी तक हम लेटर ऑफ क्रेडिट के पॉइंट पढ़ रहे थे, तो उसमें लेटर ऑफ क्रेडिट के पॉइंट्स की अगर हम बात करें तो पहली बात है कि जो प्रोजेक्टेड ईयर में जितना भी मटेरियल कंज्यूम होना है वो होना चाहिए। दूसरी बात, जो उसका मटेरियल है वो उस पैसे से क्रेडिट में खरीदना है, और जो भी बेनिफिशरी को जो लेटर ऑफ क्रेडिट है, एडवाइजेस का टाइम टेकन कितना है, कितने समय में वो एडवाइज करेगा। दूसरा, कितने समय में शिपमेंट होगी, कंसाइनमेंट कितने दिनों में पहुँच जाएगा। यूजांस पीरियड, क्रेडिट पीरियड, अगर आपको एलसी का लेक्चर आप देखेंगे तो एलसी के लेक्चर में हमने समझाया था कि ये जब ये सामान शिपमेंट कर देता है तो उसके कितने दिनों में उसको पैसा मिल जाना चाहिए, यूजांस पीरियड। दोनों पार्टियों के बीच में जो भी टर्म तय हुई है, मान लिया उसने कहा कि 90 डेज में मिलना है तो उसके 90 डेज में मिलेगा, ठीक है। Credit period projected and reckoned for calculation of the maximum permissible. अब देखो इसको बोलते हैं MPBF, maximum permissible bank finance, यानी हर तरह के जो फाइनेंसिंग होती है उसमें कितने परसेंट मैक्सिमम फाइनेंस किया जा सकता है, वो जो भी गाइडलाइंस हैं उसको भी ध्यान में रखना है, ठीक है। और जब ये सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो जाए तो उसी के बाद लेटर ऑफ क्रेडिट की लिमिट एसेस करती है। इसका एक न्यूमेरिकल एग्जाम्पल है, ये देखिए, ये एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, इस एग्जाम्पल को डिस्कस करते हैं हम लोग। यहाँ देखिए, CAIIB वालों आपके में तो बहुत इंपॉर्टेंट है, JAIIB वाले इसको समझ लीजिए क्या है। रॉ मटेरियल उसका कंजप्शन जो है वो प्रोजेक्टेड है इतना 3600 लाख, और रॉ मटेरियल क्रेडिट पे जो खरीदना है, कंज्यूम, कंज्यूम होने का प्रोडक्शन इतना है लेकिन क्रेडिट में इतना खरीदना है। एल, एल, एलसी की एडवाइजिंग टाइम 10 डेज है, शिपमेंट टाइम 20 डेज है, यानी 20 दिनों के अंदर शिपमेंट पहुँच जाना चाहिए। Credit period agreed upon the seller and the customer, credit period projected as the available CMA format consider for calculation of MPA while the sanction fund, यानी 30 दिन, 30 दिन या उससे कम का क्रेडिट पीरियड देना है, 30 दिन या उससे कम का क्रेडिट पीरियड। तो क्या-क्या चीजें हुई देखो, 10 दिन में चिट्ठी देखना, यहां से देखना जरा, यहां से शुरू हुआ कागज, यहां से 10 डे में यहां पहुँचा, ठीक है। उसके बाद देखिए टेन डे में यहाँ से यहाँ पहुँच गया। अब उसने जो है कितने दिन लिए, बीस दिन के काम के लिए शिपमेंट टाइम, बीस दिन का उसने शिपमेंट टाइम ले लिया, ठीक है। तो दस, टेन और ट्वेंटी और थर्टी डे का उसने क्या लिया, एक, एक पीरियड ले लिया कि इतने समय का हम उधार भी चलाएँगे, तो तीस दिन का उधार, यानी पूरा साइकिल कितने दिन का हो गया, सिक्सटी दिन का। और एक साल में थ्री सिक्सटी डे लेके कॉन्सेप्ट करते हैं, जब भी हम एलसी के केस में करते हैं या फॉरेक्स बिजनेस के जितने भी काम, काम करते हैं तो थ्री सिक्सटी डे। तो कितने रोटेशन हो सकते हैं, छह। कैसे? थ्री सिक्सटी डेज का पूरा ईयर है बिजनेस का, साठ दिन में एक साइकिल चलती है, तो कितने हो गए, सिक्स साइकिल चलेंगी इसमें। The raw material consumed to be bought on credit इतने का चौबीस करोड़ का चाहिए, तो उसमें आप क्या करोगे, पर रोटेशन कितने, क्योंकि ये जो है पूरे ईयर का है, ये पूरे ईयर का है, तो छह रोटेशन होंगे, तो एक बार में आपकी जो फंडिंग होगी वो फोर हंड्रेड लाख की यानी फोर करोड़ की होगी। तो letter of credit limit required given the above situation would be four hundred lakh. Banker should ensure that the stocks procured through the LC are taken under hypothecation are not included in the stock declared as. अब सुन लीजिएगा, देखो कुछ स्टॉक अगर उसके पास हाइपोथिकेशन में है तो उसका एलसी के लिए सिक्योरिटी नहीं ली जाएगी, वो एक अलग चीज है बिल्कुल, ठीक है। और if the LC limit is sanction for purchase of capital good, तो ये वाला क्वेश्चन किसका था, Working Capital का था। अगर परचेज गुड का होगा the same is taken under the hypothecation charge by the banker, और उस कंडीशन में उस जो भी आप सामान देंगे उसको कैपिटल गुड्स देंगे, उसका आप हाइपोथिकेशन करेंगे, ठीक है। आगे देखिए, तो ये एलसी का केस थोड़ा सा आपको समझ में आ गया होगा। अब आया बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो है न्यूमेरिकल एस्पेक्ट से कि भैया क्या Working Capital, क्या टर्म लोन, क्या Working Capital और क्या टर्म लोन। तो पहले मैं एक बेसिक फर्क आपको बता दूँ, पहले मैं बेसिक फर्क आपको बता दूँ कि Working Capital और Working Capital और टर्म लोन क्या होता है। टर्म लोन जो होता है अधिकतर कैपिटल गुड्स के लिए होता है। अब कैपिटल गुड्स में क्या आते हैं, लैंड, बिल्डिंग और प्लांट एंड मशीनरी और व्हीकल, ऐसे वाले इतनी चीजें आती हैं, ठीक है। Working Capital में क्या आता है, raw material, raw material consumed during year, during a year. तो ये मोटी-मोटी पहचान आप समझ लीजिए कि ऐसा मटेरियल जो वन ईयर में कंज्यूम होता है उसको Working Capital, और जो वन ईयर से ज़्यादा चलता है उसको आप एक तरह से कह सकते हैं कैपिटल गुड्स या टर्म लोन। टर्म लोन में इंस्टॉलमेंट हो जाती हैं और ये Working Capital limit yearly renew होती है, ठीक है। इसमें क्या है, इंस्टॉलमेंट्स का होता है प्रोसेस, ठीक हो गया। इसमें आप लेन देन कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन क्रेडिट डिपॉजिट दोनों होते हैं। इस वाले में इंस्टॉलमेंट एक बार में उसकी फंडिंग कॉस्ट पूरी दे दी जाती है और उसके बाद उस पर इंस्टॉलमेंट में रिपे करना पड़ता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, क्या चीज आई है जो मैंने अभी आपको समझाया था वो देख लीजिए, क्या पॉइंट्स लिखे हुए हैं। Purchase of raw material, stores and spares, payment of wages to employ, payment of other expenses towards energy, fuel, water consumption, statutory due, rates. Statutory due का मतलब क्या है, जो आपको फीस वगैरह government की देनी है, रेट्स, टैक्सेस, कैरिज एक्सपेंसेस, ये सब चीजें आएँगी। Other expenses required to be incurred in connection with, तो कई बार क्या होता है, सेलिंग और एडमिनिस्ट्रेशन के खर्चे भी इसमें है, प्रोडक्शन के खर्चे भी इसमें है। तो कई बार क्वेश्चन आता है out of these which does not comes under, which does not come under Working Capital, ठीक है। तो इस तरह कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। आगे देखिए, the bank normally define the Working Capital as the sum total of inventory, receivables and other current asset. देखिए यहां पे करंट एसेट का मतलब जब मैंने यहां बताया आपको, ये सारे हमारे जो विद इन वन ईयर वाले एसेट होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, करंट एसेट बोलते हैं, ठीक है। It is computed by the bank through the concept of the operating cycle. अभी हमने एलसी का देखा था ऑपरेटिंग, कि एक ऑपरेशन कब कंप्लीट होता है। अगर मैं आपसे बात करूं, अ, मुर्गी के बच्चों वाला, पोल्ट्री फार्म वाला प्रोजेक्ट बात करूं, तो उसमें आप जिस दिन से बच्चा लाते हैं मुर्गी का, वहां से एट टू ट्वेल्व वीक में वो कंप्लीट खत्म हो जाता है, यानी उसको सेल कर देते हैं, फिर दोबारा आते हैं। तो अगर हम ऐसे पूछें कि एक मुर्गी के लिए एक साल में चार महीने का एक साइकिल होता है, तो आप एक साल में तीन ऑपरेटिंग साइकिल हो गए उसके, ठीक है। आगे, it is computed by the banks through the concept of the operating cycle. The time taken by a business entity to get the money release from the raw materials, semi finished goods, finished goods, receivable, सब चीजें आ रही हैं इसमें। रॉ मटेरियल है, आधा बना हुआ गुड्स है, पूरा बना हुआ गुड्स है, कोई भी रिसीवेबल्स है, सारी चीजें आ रही हैं। It carries at the point of time. The time taken the Convert the inventory of raw material, semi finished good and the due receivables into cash generally differs from, और ये जैसे मैंने बताया कि पोल्ट्री फार्म के लिए अलग चीज़ थी और के लिए इंडस्ट्री के लिए अलग होती है, हर इंडस्ट्री के लिए अलग होते हैं। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात आ रही है कि जो Working Capital के जो कॉन्सेप्ट की बात आ रही है तो उस कॉन्सेप्ट में कितने कॉन्सेप्ट दिखा रहे हैं? दो concept. There are two concept of Working Capital. कौन कौन से टू कॉन्सेप्ट है Working Capital के? एक तो बोलता है gross Working Capital means total fund requirement of the firm for day to day business operation which include borrowers margin plus bank. अब देखिए ना यहाँ पर बोरोवर्स मार्जिन प्लस कोई भी प्रोजेक्ट, कोई भी प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट होती है उसमें या तो वो पैसा कहाँ से आता है, बैंक से, और बचा हुआ पैसा कहाँ से आएगा, बोरोवर के मार्जिन से। तो बोरोवर जो पैसा लगाता है मनी, वो बोरोवर का मार्जिन कहलाती है, बाकी बैंक की फंडिंग। सपोज कीजिए 8 लाख यहाँ से आया, 2 है, तो प्रोजेक्ट कितने का हो गया, 10 लाख। 10 लाख की रिक्वायर्ड में बैंक और मार्जिन मिला के होता है। तो एक तो बात हुई ग्रॉस Working Capital, तो ये पूरी ग्रॉस Working Capital कितनी हो गई, 10 हो गई। दूसरा क्या है, नेट Working Capital. उसमें क्या होला, excess of current assets over the current liability. Simple सी बात है, क्या बोलता है कि जो करंट लायबिलिटी है उससे ज्यादा कितने करंट एसेट्स हैं उसको हम बोलते हैं net Working Capital. The portion of firm's current asset finance by the long term fund. अब देखिएगा इसमें तो जो करंट एसेट्स होते हैं, the portion of firm's current asset finance by the long term fund. तो क्या होता है, जो लॉन्ग टर्म के फंड होते हैं उनसे करंट एसेट फाइनेंस किए जाते हैं। तो ये दो कॉन्सेप्ट है, कौन कौन से, एक तो ग्रॉस Working Capital का और दूसरा नेट Working Capital का। तो नेट Working Capital को ही यहाँ फाइनेंस किया जाता है, ठीक है। The long term resources comprise own fund of the company. अब अपनी कंपनी के paid up capital, reserve including the current year profit, इस साल का प्रॉफिट भी उसके काम आता है, टर्म लोन है बैंक से लिए गए वो भी काम आते हैं, और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के डिबेंचर वगैरह से भी वो काम लेता है। एडिक्वेसी का मतलब होता पर्याप्तता, कि क्या किसी फर्म के पास Working Capital पूरी है। अगर Working Capital में मिसमैच होगा तो उसका प्रोजेक्ट जो है वो प्रॉब्लम में आ जाएगा, ठीक है। क्या बोलते हैं देखो, a firm should have adequate Working Capital as much as needed by firm. It should be neither be excessive nor adequate. ना ही बहुत ज्यादा होना चाहिए और ना ही बहुत कम होना चाहिए। इनएडिक्वेट का मतलब कम, ठीक है। Both situation are dangerous. Excessive Working Capital means the firm has idle funds, यानी उसको इतने पैसे पड़े हुए उसका यूज नहीं कर रही है, विच अर्न नो, मतलब बहुत सारे पैसे से वो प्रॉफिट नहीं कमा रही है। Inadequate Working Capital means the firm does not have sufficient funds for running its operation, और अगर नहीं है तो इसका मतलब वो अपने ऑपरेशन को रन कराने के लायक नहीं है। Which ultimately result in the production interruption, और उससे क्या होगा, उसका प्रोडक्शन जरूर धीमा होगा या उसमें बाधा आ जाएगी, ठीक है। It is interesting to understand the relationship between Working Capital, risk and return. क्या बातें हैं तीन, Working Capital, उस पर रिस्क और उस पर क्या रिटर्न होगा। In a manufacturing concern it generally accepted that the higher level of Working Capital decrease the risk and decrease the profitability. क्या बोलता है इसमें, अगर higher level of Working Capital है तो उससे रिस्क डिक्रीज होगा और प्रॉफिटेबिलिटी भी डिक्रीज होगी। क्यों? क्योंकि डिक्रीज होने का मतलब यह है कि वो अपने फंड उसके आइडल पड़े हुए हैं, ठीक है। Which lower levels of Working Capital increases, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यहाँ। अगर Working Capital का लोअर लेवल है तो रिस्क बढ़ेगा, लेकिन पोटेंशियलिटी प्रॉफिट की क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि सारा पैसा यूज हो रहा है। This principle is based on the following. क्या, क्या ये जो प्रिंसिपल बताया क्या है, higher the risk higher the profitability, while lower the risk lower the profitability, ठीक है। तो क्या बोला इसमें, जहाँ पर इंक्रीज रिस्क इंक्रीज होता है वहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी भी इंक्रीज हो रही है, यानी अगर रिस्क हायर तो प्रॉफिटेबिलिटी भी हायर, रिस्क और प्रॉफिटेबिलिटी, और अगर ये डाउन तो ये भी down. Current assets are less profitability, profitable than the fix. तो कह रहे हैं जो करंट एसेट होते हैं वो लेस प्रॉफिटेबल होते हैं, जबकि फिक्स एसेट जो होते हैं वो ज़्यादा प्रॉफिटेबल होते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है, हाँ, short term funds are less expensive than long. भाई शॉर्ट टर्म फंड सस्ते में मिल जाएगा, लॉन्ग टर्म फंड सस्ते में नहीं मिलेगा। On account of the above principle an increase in the ratio of current asset to the total asset, तो ये रेशियो है current asset to the total asset result in a decline in the profitability of the firm. अब देखो किसी के पास करंट एसेट बहुत ज्यादा है, टोटल एसेट में करंट एसेट बहुत ज्यादा है, तो वो भी क्या कह रहा है कि प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज करता है। This is because the investment in the current asset is less profitable, जो ये वाली बात बताई थी यहाँ पे, ये वाली बात, ठीक है। However an increase in the ratio would decrease the risk. हाँ, इतना जरूर है अगर किसी के पास करंट एसेट ज्यादा है, टोटल एसेट और करंट एसेट के रेशियो में ये ज़्यादा अच्छा रेशियो आ रहा है, तो वो क्या है, उस केस में उसका जो होगा रिस्क कम होगा, और रिस्क कम होगा तो प्रॉफिटेबिलिटी भी क्या होगी, कम होगी, ठीक है।
On the other hand the decrease in the ratio of current asset, अगर वो उल्टा हो जाएगा तो उस केस में हो क्या होगा कि उसकी प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज होगी और more profitable than the investment in the current asset. However, this will increase the risk of the firm becoming technically insolvent. और इससे क्या होगा कि उसके टेक्निकली इंसॉल्वेंट होने के जो चांसेस हैं वो क्या हो जाएँगे, इंक्रीज हो जाएँगे। ठीक है। On accounts of its possible inability of meeting its commitment the time due to the shortage of fund. और जब शॉर्टेज ऑफ फंड होगी तो उस समय पर पैसे की जरूरत उसकी पूरी नहीं हो पाएगी। ठीक है, यानी करंट एसेट ये अगर कम है तो ये रिस्क है, और वो अगर ज़्यादा है तो जो पीछे रिस्क बताया था वो प्रॉफिटेबिलिटी उसकी कम हो जाती है, आइडल फंड उसके पास ज़्यादा हो जाते हैं। ठीक है, क्लियर है बात। चलो आगे देखिए। Term loans are loans which are repayable of 1 year and up to 10 year. तो आफ्टर 1 ईयर यानी एक साल से ज़्यादा वाले। और क्या एक्विजिशन किस लिए होते हैं, इससे लैंड फैक्ट्री मैंने बताया था, ये चीज़ें करने के लिए होते हैं। और needed for commencing, expanding and modernising of activity, यानी शुरू करने, एक्सपेंड करने और नया मतलब बदलाव करने, माने टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट कर रहे हैं आप उसमें। ठीक है, हम्म, आगे देखिए, these loan are report by borrowing instalment में होते हैं। Schedule of repayment duration fix on the, जो भी आपका टर्म पीरियड है उसी समय फिक्स हो जाता है कि भाई आपने इतने साल में पेमेंट करें। बहुत सिंपल सा, इसमें कुछ नहीं है ज़्यादा। आगे बढ़ते हैं हम, क्या चीज़ बता रहे हैं, difference between term loans and Working Capital क्या है। The major difference between term loan Working Capital में इसमें पर्पज की बात आ रही है, तो क्या क्या चीज़ है। पहली बात है टर्म लोन जो होता है वो स्टेब्लिश करने, स्पेंडिंग, मॉडर्नाइजिंग के लिए होता है। जो हमने अभी पढ़ा है वही थोड़ा रिवाइज हो रहा है, कोई नई बात आएगी तो उसमें हम जरूर गौर करेंगे। और जबकि Working Capital क्या होता है, Working Capital से करंट एसेट क्रिएट होता है। ठीक है, लॉन्ग टर्म यूजुअली मिड, जो टर्म लोन होते हैं mid term long term duration के होते हैं, और पेमेंट क्या है क्वार्टरली, हाफ ईयरली या मंथली इंस्टॉलमेंट में इसका पेमेंट होता है। Working Capital क्या जनरली कैश क्रेडिट में होता है, हाइपोथिकेशन अकाउंट होता है, और इसमें एक साल का पेबल और पेबल और डिमांड है और रिन्यूअल चलता रहता है, आप लेन देन करते रहते हैं। ठीक है, अब आया बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्रेडिट अप्रेजल टेक्निक, यानी इन दोनों लोन को करने के लिए आप कौन सी टेक्निक अपनाते हैं। इसमें से एक क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में रखा हुआ है। क्या है, पहला वो देखते हैं कि जो एंटरप्रेन्योर है वो उसको फंड की जरूरत है या नहीं है। Also what are his credential, उसका पुराना रिकॉर्ड कैसा है, कहीं गड़बड़ तो नहीं आएगी लोन में, ये बात आई। If the answer to the first question is positive, the अगर ये सब ठीक है तो सेकंड क्वेश्चन क्या आता है कि जो है all about the extent of his requirement and the ways in which requirement can be met. तो कहते हैं कि उसकी रिक्वायरमेंट को हम पैसे कैसे पूरा करेंगे और किस तरह की सुविधा बैंक उसको देगा। ठीक है, तो पहली बात तो क्या आई, उसको देखा कि उसकी रिक्वायरमेंट कितनी है और <coughs> उसके क्रेडेंशियल कैसे हैं, वो बंदा कैसा है। ठीक है, आगे देखिए, assessment of credit requirement for small enterprises often difficult because of a lack of data relating to operation of the unit in his cat, in this category. तो कई बार क्या होता है, जो स्मॉल एंटरप्राइजेज हैं उनके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि डेटा की कमी होने के कारण। तो आरबीआई ने क्या कहा उसको, ऐसी लैंडिंग में उसने कहा कुछ भी मत मांगो आप उससे। क्या, कब तक? 25 लाख तक का कोई भी फाइनेंशियल ऑडिटेड वो नहीं मांगो। अब आपके पास क्या होता है, कोई भी लोन लेते आता, आता है तो आप उससे बोलते हो भाई बैलेंस शीट ले आओ। अगर वो बैलेंस शीट ले भी आता है तो बोलते हैं सीए की ले आओ। तो यहाँ साफ-साफ लिखा हुआ है 25 लाख तक के लिए ऑडिटेड बैलेंस शीट की जरूरत नहीं है। ठीक है, बियॉन्ड इस लेवल तो usually compute the credit requirement after undertaking a structured analysis of the financial, और उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट का स्ट्रक्चर्ड एनालिसिस करके वो काम करता है। ठीक है, टिल यहाँ 1991 तक क्या बोलता था, स्कैर्स, स्कैर्स माने कमी होना, commodity and therefore there was a strong focus on the need of the optimally use of the resources towards the creation of primary asset. तो क्या था कि जब बैंक जो क्रेडिट था 1990 में, ऐसा माना जाता था भाई कमोडिटी की कमी है तो प्राइमरी एसेट क्रिएट करने के लिए लोन दो, which are known as the primary security charge in favour of the lending. अब प्राइमरी सिक्योरिटी कौन सी होती है, जिसके लिए आप फंडिंग कर रहे हैं उसी को हम प्राइमरी सिक्योरिटी बोलते हैं। ठीक है, with gradual liberalisation commercial bank have begun providing the credit other sector even for those commodity which are not in the manufacturing sector, यानी सर्विस सेक्टर को भी देने लग गए। और जो मॉनेटरी पॉलिसी आई थी यहाँ पर 97-98 में, उसमें जो मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस का जो कॉन्सेप्ट था उसमें क्या बात करी गई, उसको बोला गया In evolve their own rational method for financing. मतलब बैंकों को परमिट कर दिया गया आप अपना कोई सिस्टम बना लीजिए। RBI suggest the cash budget method. अब बात आ गई, देखो कैश बजट मेथड की बात आई एज एन अल्टरनेटिव ऑप्शन, अपनी वो बना ले या कोई cash budget method. Due to non performing asset norms credit appraisal techniques are increasing focus on the assessment of the repayment capacity of the borrower which is term. तो अब उसमें बोला क्या कि बाद में उनकी रिपेइंग कैपेसिटी पर ध्यान दिया जाने लगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग अभी पढ़ रहे हैं Working Capital एडवांसेस में क्रेडिट अप्रेजल की टेक्निक्स क्या होती हैं। आरबीआई ने बोला अपनी वो कर लो, ठीक है, तो उसके चलो अब बात यहाँ पर आ रही है sources of Working Capital fund, कहाँ कहाँ से Working Capital, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कॉन्सेप्चुअलिटी अगर देखा जाए तो देखो ट्रेड क्रेडिट यानी जो आपने उधार जो आपको मिला है वहाँ से भी Working Capital की पूर्ति होती है, अनसिक्योर्ड लोन से भी होती है, डिपॉजिट से भी होती है, बैंक बोरोविंग से भी होती है, एडवांस पेमेंट से भी होती है, स्टेज बाय स्टेज पेमेंट से भी होती है। तो इन सबसे आपको पैसा आता है, तो यानी आप अपनी Working Capital में वो पैसा लगा पाते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट है कि Working Capital नीड को कैसे एस्टिमेट किया जाए कि भैया इस बंदे को कितना Working Capital चाहिए। तो क्या बोलता है, the condition of working commercial banks for lending a short term basis are rigorous. Rigorous माने बहुत, मतलब तेजी से, वो बहुत जरूरी वाली बात है। A customer has to satisfy his bank about his character, capacity, capital and call. देखो फोर सी, ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन है आपका एग्जाम में कि बैंक जो है अपने कस्टमर को से, a customer has to satisfy his bank about his character, यानी उस बंदे की कैरेक्टर, कैपेसिटी, कैपिटल और कोलेटरल के बारे में बैंक खोजबीन करता है, जांचता है। In brief he has to establish his credit worth, और उसको क्या करनी है, अपनी क्रेडिट वर्दीनेस एस्टेब्लिश करनी पड़ती है। If the overall appraisal is satisfactory the bank will finance only the residual gap in the customer resources. Customer कहेगा भैया मेरे को 10 लाख चाहिए जिसमें से 3 लाख मेरे को है, मेरे पास है, तो केवल 7 लाख का फाइनेंसिंग वो करेगा। After taking into consideration the expected availability from all other sources out of fund, generally there are 4 methods of estimating the Working Capital requirement of a borrower. क्या चीज़ है देखो, ये जो है Working Capital के लिए क्या कितने मेथड है, 4 मेथड है Working Capital के। कौन कौन से? Operating cycle method, Projected net Working Capital method, projected turnover method और द कैश बजट मेथड। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन-कौन से मेथड होते हैं। Operating cycle method, projected net Working Capital method, the projected turnover method और कैश बजट मेथड। ये चार मेथड हैं, इन चार मेथड, मेथड से आप वो करेंगे। बैंक प्रमोशन के लिए कई लोग बार-बार क्वेरी करते हैं। मेरा कहना यह है कि जो बच्चा JAIIB फर्स्ट पेपर और थर्ड पेपर को अच्छी तरह पढ़ता है उसे बैंक प्रमोशन में जनरल बैंकिंग के लिए कुछ भी नहीं पढ़ने की जरूरत है, सब कुछ उसी में से आता है। This method requires a preparation of क्या है? अब इन ये जो मेथड है, इन मेथड में इतनी तीन, तीन चीजें होनी चाहिए। क्या-क्या चीज होनी चाहिए? पहली बात है उसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रोजेक्टेड कि आने वाले समय में कैसा करेगा, प्रोजेक्टेड फंड फ्लो स्टेटमेंट उसके बाद पैसा कैसे आएगा और कैसे जाएगा, projected cash flow statement and cash budgets, ये तीन चीजों पे उसमें वो काम करना होता है उसे, ठीक है। इन प्रोजेक्टेड का मतलब आने वाले समय के लिए, प्रोजेक्टेड फॉर थ्री इयर्स कर लेते हैं, कुछ लोग टू इयर्स कर लेते हैं। It must be emphasized that the assessment of the Working Capital requirement of a firm must be preceded by a detailed appraisal of the past and future viability of the firm's planning, operation and financial position. ये इन बारों में, इन तीन चीजों में क्या क्या बोला उसने, उसकी प्लानिंग, फर्म का ऑपरेशन और उसकी financial position. It is implicit that the firm will have to submit an acceptable business plan in the form of a projected financial statement. पूरा उसने बना के देगा, भाई इस साल हमारा इतना टर्नओवर था, अगली बार इतना होगा, अगली बार इतना, उस पूरा डिटेल्स को वो सबमिट करेगा। Thereafter the assessment of working needs to be based on the past trend and of use of fund and the estimated requirement of the additional fund as revealed by the, यानी उसका पुराना पास्ट ट्रेंड क्या था और वो उस फंड का कैसा प्रयोग करेगा और एस्टिमेटेड रिक्वायरमेंट उसकी क्या होगी, ठीक है। चलो सबसे पहला मेथड आ गया ऑपरेटिंग साइकिल मेथड। तो अभी हम चार Working Capital के जो मेथड हैं उनके बारे में पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं ऑपरेटिंग साइकिल मेथड। तो इसमें क्या बात आ रही है, the second step in the estimation, अब एस्टिमेशन तो हो गया, hold of the holding period of major current asset, if part of raw material is available on credit then bank finance will be required only for that portion the raw material which Represent fully paid purchase. अब देखो सुन लो यहाँ क्या कह रहे हैं, पे कहते हैं कई बार part of raw material is available, तो उसको मान लिया 20 लाख रुपए का सामान चाहिए, उसमें से 2 लाख रुपए क्रेडिट पे अवेलेबल है, तो जब उसे वहाँ से क्रेडिट मिलना उस पर फाइनेंसिंग नहीं करोगे आप, ठीक है। The bank finance will be required only for the that portion of the raw material which represent fully paid purchase, यानी जिसके लिए वो पैसा पेमेंट करने को तैयार है, जो उधार लेके आ गया उस पे नहीं। If advance payment are received against order, only that part of the finished good net of the advance payment will require. अब देखो कई बार क्या है, 10 लाख का सामान उसे चाहिए, वो 2 लाख का एडवांस पेमेंट कराया, जो पेमेंट करिए उसके लिए नहीं मिलेगा, ठीक है। तो क्या बोला उसमें, net of the advance payment will require the, यानी नेट करने का मतलब जो टोटल रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट में कितना उसको मिल चुका है, ठीक है। क्लियर होगी बात। आगे देखिए, borrowers in the small and medium enterprises segment face a problem of collecting dues. अब इनको क्या प्रॉब्लम होती है, जो छोटे स्मॉल एंटरप्राइज हैं उनका पेमेंट बड़े वाले जो व्यापारी हैं वो उनसे खरीद लेते हैं, उनको पेमेंट नहीं देते हैं। तो क्या, from their customer particularly from the corporate sector, in order to provide a relief to the borrower who face the such situation, bank as part there of loan policy decide. क्या है ऐसे मामलों में क्या करेगा, तो जब भी <coughs> ऐसा कोई पेमेंट कहीं फंस गया है उस बोरोवर का वाइल असेसिंग Working Capital, तो ऐसा जो पैसा फंसा हुआ will not be set off against stock, यानी उसको ये नहीं कहेगा भैया बहुत पुराना हो गया और आपके पास आ ही जाएगा, सेट ऑफ नहीं करेगा, उसको अलग से कंसीडर करेगा कि भाई अभी इसको जरूरत है। The borrower will submit details age wise list of sundry creditor. और बोरोवर क्या करेगा, अपने स्टॉक स्टेटमेंट देगा भैया इतने का सामान वहाँ से लेना है, इतने का वहाँ से लेना है, ठीक है, इतना पैसा वहाँ से लेना है। Only those debtor will be consider who are outstanding less than the period specified. और डेटर कौन से वाले कंसीडर किए जाएँगे, जिनकी आउटस्टैंडिंग 180 डेज मैक्सिमम तक है, उससे बड़े वाले को नहीं किया जाएगा। क्यों? कि उसका बड़ा वाला, इसका मतलब भैया पता नहीं ये जो है पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। तो उन्हीं कर्जदारों को, बोरोवर के उन्हीं कर्जदारों का अमाउंट लिया जाएगा जो 180 दिनों तक मैं देने वाले हैं, ठीक है। The total outstanding creditors will be netted From the total outstanding eligible debtor. अब देखो उसने कहा जो टोटल आउटस्टैंडिंग क्रेडिटर्स हैं उसको नेट किया जाएगा डेटर से, ठीक है, कितने लेनदार हैं और कितने देनदार उसका नेट कर लिया जाएगा। If creditors are in excess the excess portion will be deducted from the value of the stock. यानी अगर उसके लेनदार बहुत ज़्यादा हैं, अगर लेनदार ज़्यादा हैं तो उसके कह रहा है जो स्टॉक वो दिखा रहा है उसमें से उतना पैसा हटा दो। If debtors are in excess the bank could consider financing the surplus debtor as per the bank's policy. ठीक है, अब उसने क्या है कई लोगों को जो है उधार दे रखा है, तो वो कर्जदार अगर ज़्यादा है तो उस कंडीशन में उसको एडिशनल फाइनेंस दिया जाएगा। The borrower will have to be hypothecate his entire book debts, और बोरोवर अपनी जो भी किताबों में कर्जा है किसी का, किसी, किसी ने देना है उसको हाइपोथिकेट कर लेगा। The bank will not finance the borrower's book debt of the creditor exceed the debtor. देखो ये देखना, ध्यान रखना, ये जो पहला वाला पॉइंट है कि क्रेडिटर एक्सीड्स क्या है डेटर, यानी उस बोरोवर को कई लोगों का जो पेमेंट करना है और जिन लोगों से पेमेंट आना है, अगर ये क्रेडिटर्स ज़्यादा हैं तो उस अमाउंट को फंडिंग बैंक नहीं करेगा। अब देखिए एक एग्जाम्पल हमने एलसी का किया था, यहाँ पर ये एग्जाम्पल है किसका, ऑपरेटिंग साइकिल मेथड का। तो इसमें क्या है, example of operating cycle, length of operating cycle, raw material को लाना 30 दिन, प्रोसेस करना 15 दिन, अपने पास रखना 15 दिन, पैसा आने में लगना 30 दिन, तो टोटल कितनी हो गई है, यानी 90 दिन की हो गई। तो 360 डिवाइडेड बाई 90 कितना हो गया, 4, 4 हो गई। हर ऑपरेटिंग साइकिल में उसे देखो, the operating expenses per annum पूरे साल के, पूरे साल के 60 लाख हैं, तो 4 ऑपरेटिंग साइकिल 15 लाख हो गए, और पूरे साल का टर्नओवर कितना है, 70 लाख। तो Working Capital की रिक्वायरमेंट जो हुई उसकी कितनी हो गई भाई, उसका टर्नओवर 70 लाख का है, 70 लाख का टर्नओवर है, तो जो भी उसकी पूरे साल की रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट को जितने पीसेस हैं वो कि-, उससे वो करेंगे तो एक बार में उसे 15 लाख चाहिए, तो 60 लाख तो उसे पूरे साल में चाहिए, लेकिन बीच-बीच में पैसा आएगा भी तो, ऑपरेटिंग साइकिल का मतलब है एक साइकिल पूरा हो जाना। मान लिया पोल्ट्री फार्म में है, तीन महीने में दो महीने में उसने उसके मुर्गी के बच्चे बेच दिए तो उसका पैसा भी तो आएगा। अगर उसका पैसा नहीं आ रहा है, यानी कई सारे जो हैं जो डेटर्स उसके खूब सारे हैं, तो वो जो है पैसा फंस गया है, यानी उसका काम सही नहीं चल रहा है, 180 ज़्यादा से दिन का पैसा फंसा हुआ है, तो समझ लो वो अपना पैसा लेने में एक्सपर्ट नहीं हो पा रहा है। एनपीए पार्ट कल या परसों में हो जाएगा, क्योंकि उसमें CAIIB वालों को भी लेके चलना है। कल या परसों में एनपीए पार्ट टू होगा, जिसमें न्यूमेरिकल कराएंगे पार्ट टू के। चलिए जी, अब आया projected net Working Capital. Projected net working, projected में क्या होता है कि आज आप कोई काम करना शुरू कर रहे हैं और वो काम शुरू करने में पहले से ही आने वाले तीन सालों का एक प्रोजेक्शन होता है, ठीक है। तो इसमें क्या कहते हैं, the projected net Working Capital is higher than the current level maintained of the by borrower would be built up the progressively with the given pro growth in production, sales and profit. Therefore, during the initial stage, the current year net Working Capital would generally be lower than the assets, and in such circumstances the borrower may not be able to maintain a stipulated current ratio. अब एक क्वेश्चन कई बार आता है, देखो करंट रेशियो कौन सा अच्छा होता है, कई बार क्वेश्चन आता है करंट रेशियो कौन सा अच्छा होता है। तो करंट रेशियो बता रहे हैं 1.25 से लेके 1.33 तक का या उससे और ज्यादा। अलग-अलग केस के अनुसार से अलग-अलग कंडीशन होती हैं। क्या है देखो, पहली कंडीशन है release the assessed limit credit of borrower undertaking to augment NWC net Working Capital to the required level of within, within a time frame of two quarters, provided the borrower maintains a current ratio between कितना है 1.17 से लेकर के 1.125 के बीच में करता है। In the meantime the borrower brings a short term funds from the other sources to meet the shortfall of. तो वो कह रहे हैं जब रिलीज करते हैं हम, अ, जो लिमिट को रिलीज करते हैं तो बोरोवर से एक अंडरटेकिंग लेते हैं। बोरोवर्स अंडरटेकिंग होती है कि भाई वो जो दो क्वार्टर के अंदर कम से कम इतना जरूर, वैसे तो कम से कम कितना चाहिए 1.25 चाहिए ना, तो 1.25 से कम में भी दो क्वार्टर तक आप उसको एग्री कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद ये माना जाए उसका काम चल पड़ा है तो उसके बाद उसका ये मेंटेन 1.25 से आगे रहना चाहिए। Release a temporary limit equivalent to the shortfall of net working capital for a short term, say one quarter, in addition to the duly assessed limit. In this case, the short term loan from the bank is in a lieu of the market borrowing that the borrower had to raise. अब सुनो एक बार, ये जो टेम्परेरी लिमिट की बात है, कई बार क्या होता है कि उसे छोटा सा पैसा जब चाहिए होता है तो वो बाजार से पैसा उठा लेता है, तो वो बाजार से पैसा ना उठाना पड़े उसको, उसके लिए टेम्परेरी लिमिट भी दी जाती है, एडॉक लिमिट भी बोलते हैं इसको, ठीक है। क्या है बोले, here again the borrower has to maintain a lower current ratio between कितना, इतना होना है, but the restore the ratio with, तो जैसे ही उसकी परेशानी दूर होगी तो वो रेशियो उसको अगेन यहाँ पे ले आना है। रिस्टोर का मतलब उसको वापस अपना रेशियो यहाँ ले आना है, ठीक है। आगे है, बैंक में also on a case to case basis allow the computation of net working capital of borrower for assessment कुछ नहीं। तो वो कई बार क्या होता है, देखो वो कह रहा है कई बार वो उसके पेमेंट को, जो आपका टर्म लोन का पेमेंट है ना, उसको छोड़ के एक्सक्लूडिंग करके उसकी कैपिटल नीड को असेस करता है। ठीक हो गया, चलो अगला आ गया बहुत इंपॉर्टेंट, ये तो प्रोजेक्टेड नेट Working Capital है। अब आया projected turnover method. Projected turnover method में क्या है कि जो भी वो ऑर्गेनाइजेशन है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, अच्छा ये मैंने क्या तीन सौ थ्री नाइन्टी लिख दिया था क्या, थ्री सिक्सटी बाई सिक्सटी, मैंने कोई गलती कर दी थी पता नहीं, मैंने यहाँ नाइन्टी लिख दिया था क्या, पता नहीं मेरे को ध्यान यार, मैं तो थ्री सिक्सटी बोला था, गलती हो सकती है, नहीं, थ्री सिक्सटी बाई नाइन्टी, नाइन्टी नाइन फोर जा, वो देख लेना अगर कोई मिस्टेक हो गई हो तो, बाकी तो आप समझ गए, थ्री सिक्सटी लेते हैं, ठीक है। प्रोजेक्टेड टर्नओवर मेथड में देख लीजिए, banks as a matter of policy based on the RBI guideline assesses the working capital requirement including those of village industry, tiny industry. तो उसमें क्या बोला देखो, with a fund based working capital limit up to five crore, पांच करोड़ तक की जो लिमिटें हैं उनको टर्नओवर मेथड से कवर करते हैं। क्या बोलता, कौन कौन सी बात है, तो अब इसका ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे देख लीजिएगा। तो जो भी उसका टर्नओवर है उसका 20% है जो उसका minimum Working Capital finance by banks, ठीक है। तो 5 करोड़ की लिमिट है अगर, तो उसका 20% कितना हो गया, 1 करोड़। अब उस 1 करोड़ में margin, in order to ensure that a minimum margin, देखा, support the Working Capital needs to borrower of 5% contribution in the given promoter. अब देखो कैसे, यहाँ पे देखो, इसको समझ लीजिएगा जरा एक बार। उसने बोला 5 करोड़ की रिक्वायरमेंट है, वो टर्नओवर है, तो आपका Working Capital कितना बना, 1 करोड़। 1 करोड़ में आपको दो तरीके हैं, या तो आप इसका 20% ले लो, ठीक है, तो 1 करोड़ का अगर 20% लेते हैं तो 1 करोड़ का 20% पॉइंट टू हो गया, ठीक है, तो कितना हो गया, 80 लाख का फाइनेंस करेगा, ठीक है।
एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस का ब्याज दर है बेहद कम, सिर्फ 6.9%। ईएमआई पर छूट जैसे कई फायदे पाएं, आज ही अपना घर बनाएं।
5 करोड़ का 10 करोड़ लिया तो वो आपका Working Capital रिक्वायरमेंट आया, और 1 करोड़ की अगर रिक्वायरमेंट मानी जाए तो उसमें से उसका जो अपना वो लगेगा मार्जिन वो भी पूरा होना चाहिए, यानी 20% वो आएगा, ठीक है। क्लियर हो गई बात, ठीक। तो अब देख लीजिए इसको, और इसमें कुछ नहीं है। तीसरा मेथड भी पूरा हो गया। अब जो है नेक्स्ट बात आती है किसकी, टर्नओवर मेथड के और पॉइंट देखिए क्या है। चलो, guideline for the turnover method framed assuming an average operating cycle of the क्या है, 3 month. If the cycle is more than 3 month the borrower should bring a proportionately higher stake in the. अब कोई काम उसका ऐसा है जिसमें तीन-तीन मंथ की साइकिल है, तीन-तीन महीने में पैसा आता जाता रहता है। अगर 3 महीने से बड़ी साइकिल है तो उसमें मार्जिन को कह रहा है वो क्या कर लो, प्रोपोर्शनेटली थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। Drawing power is calculate through the stock statement जो देता है उसी से उसकी डीपी निकाली जाती है। Unpaid stock are not to be finance. Unpaid stock का मतलब कुछ उसके पास ऐसा आ, वो रखा हुआ है, सामान रखा हुआ जिसका उसने अभी उसको पैसा नहीं दिया जहाँ से लाया, तो उसको नहीं फाइनेंस करना, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल दिया है, इस एग्जाम्पल को आप सब लोग क्लियर करिए। इस एग्जाम्पल को दे दिए, प्रोजेक्टेड सेल कितनी है उसकी, 10 लाख की उसकी प्रोजेक्टेड सेल्स है। उसने बोला कि जो Working Capital होगी वो 25% होगी, लेकिन उसमें 5% क्या है, मार्जिन रखना है, तो आपका फंड कितना होगा उसमें, 2 लाख रुपए। यानी चाहे आप, मैंने उसमें बताया था 20% डायरेक्ट निकाल लो, चाहे 20% डायरेक्ट निकाल लो, या आप पहले उसका जो है Working Capital रिक्वायरमेंट और मार्जिन करके माइनस करके निकाल लो, तो आंसर जो है सीधे सीधे 20% करके आता है। जैसे जब हम 5 करोड़ की बात कर रहे थे, मैं बोला था सीधे सीधे आपको कर लीजिए, ठीक है, क्लियर हो गया। अच्छा, दूसरा एक और एग्जाम्पल इसमें दिया हुआ है, ये एग्जाम्पल JAIIB में सीधे सीधे आएँगे। तो पीएटी का मतलब प्रोजेक्टेड एनुअल टर्नओवर, उसमें एक तरह से मोटा मोटा 20% हो जाता है, ये बात आई। तो क्या बोलता है देखो, अब इसमें एक एग्जाम्पल में देखिएगा कितनी बातें इसमें निकल के आ रही है। बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एनुअल टर्नओवर उसका कितना है 120, Working Capital रिक्वायर्ड उसको कितनी होगी 25% होगी, यानी 30 लाख की रिक्वायरमेंट है, जिसमें से उसको पांच, जिसमें से उसको अपना 20% मार्जिन रखना है, कितना 6 का हो गया। तो बैंक बोरोविंग कितनी की होगी, तो आप चाहे इसको डायरेक्ट निकाल लीजिए, 24 5 जा कितना होता है 120, ऐसे निकाल लीजिए। Actual net Working Capital available, अब उसके पास क्या है, कुछ उसके पास नेट Working Capital अवेलेबल भी है, कितनी है 5 की, मार्जिन स्टिपुलेटेड सी और, अब देखो इसको एग्जांपल को देखना, मार्जिन में बोला हायर ऑफ सी और ई, तो सी और ई में सी और ई कौन सा हायर है, 6 हायर है या 5 हायर है, कौन सा हायर है 6, तो उसमें 6 ही लेंगे। तो कई कई बार क्या होता है, अगर ये बड़ा होता, अगर यहां पे मैं 8 कर देता मान लिया नेट Working Capital, अगर ये 8 होता तो उस कंडीशन में इसका आंसर आता 30 माइनस एट, यानी इसका आंसर आता 22 requirement. Net Working Capital available अगर ज्यादा है उसके पास, किससे, अपने मार्जिन से ज्यादा, वो कहता है जी 6 लाख रुपए चाहिए, वो कहता है नहीं मेरे पास तो 8 लाख रुपीज हैं। तो जब उसके पास मार्जिन ज्यादा होगा तो आप उस कंडीशन में उसका मार्जिन माइनस करेंगे, ठीक है। ये एग्जांपल मैंने दूसरा भी यहां बता दिया, ठीक है।
Last Working Capital method है cash budget method. Last Working Capital method है कैश बजट मेथड। इसको और कर लेते हैं हम लोग। जो लोग बेस्ट ऑफर अवेल करना चाहते हैं वो लोग उसमें चले जाइए, मोबाइल ऐप में बेस्ट ऑफर मिलेगा उनको। नेक्स्ट क्लास जो है, नेक्स्ट क्लास कल इवनिंग में फिर होगी। अब ये, अ, इंटरनेट प्रॉब्लम कर रहा है, इसलिए क्लास लेना शायद मुश्किल हो जा रहा है, क्लास कंटिन्यू नहीं हो पा रही है किन्हीं कारणों से। चलिए ठीक है, गुड नाइट, थैंक यू। और जिन लोगों ने कोर्स अप्लाई करना है कोर्स वो कर लीजिए, ठीक है। चलिए, थैंक यू, गुड नाइट।